Kids Camp में चल रहे हैं अप टू 50% डिसकाउंट on Kids Wear, Ladies Wear और Man Wear पर Kids Camp में टॉप ब्रैंड मुप्टी, Piker, River Blue Kids Camp मुम्ब्रा का पहला Clothing Mall है जहां मिले Newborn Babies से लेकर सभी के जरुरक्ती चीज़े 100% Client Satisfaction तो आज ही आए Kids Camp पुलिस को गिरफ्तार किया गया है वर्दी पहन कर यह लड़कियों को इंप्रेस किया करता था और उनके सामने शादी का प्रबोसल रखता था आरूपी का नाम निलेश चोहान है बहराल इसे अब गिरफ्तार कर लिया गया है खाने Crime Branch Unit 1 ने तिलंगाना से गाजा लाका खाने में बेचने वाले दो आरूपियों को गिरफ्तार किया है इनके पास से 12 किलो गाजा जब्त किया गया है पकड़े गए आरूपियों का नाम टपा निल और सुभास गुरूगुला है विवन्डी के शांती नगर में साथे 3 साल की फाच्मा नाम की बच्ची पर आवारा कुटों ने हमला कर दिया घर के बाहर ये बच्ची खेल रही थी तभी आवारा कुटों ने इसे नोचना सुरू कर दिया बच्ची के चेहरे और शरीर पर कई जगां जख्म हो गये हैं इलाज के लिए इसे कलवा छत्रपती शिवाजी महराज अस्पताल में भरती किया गया है खाने के अंबरनात में गुरुवार को एक रसायनिक फैक्री में भीशड आग लगी मौके पर दमकल की आठ गाडियों ने पहुँचकर आग पर काबू पाया किसी के हाताहात होने की खबर नहीं है उत्रप्रदेश के गुंडा के नगर कोतवाली में तालाप में एक महिला का शौव मिलने से संसनी फैल गया है अभी तक महिला की पहचान नहीं हो पाई है पुलिस ने शौव को पोस्ट मॉटम के लिए भेश दिया है और मामले की जाच की जा रही है गुंडा की केमरायल गंज फरीदुन निशा हत्या मामले में पुलिस ने दो आरुपियों को गिरफटार किया है पुलिस अजिचक शैलेश कुमार पांडे ने बताया है कि मुरित तक महिला के पती विदेश में रहता था और इसी दोरान महिला के संपर्ख में इस्माइल आ गया और जबकि इस्माइल भी शादी सुदा था महिला शादी का दबाव इस्माइल पर बनाने लगी इसी वजह से इस्माइल ने अपने चचेरे भाई इर्फान के साथ मिल कर महिला फरीदुन निशा की हत्या कर दी वहराल दोनों आरुकियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है हर साल की तरह गोंड़ा में भी महाशिव रात्री मनाए गई भगवान सीव की बारात पीपल चावराहे से दुखरा नात पहुंची इस दोरान भक्ती धुन पर अश्रद्धालू नाश्ते गाते हुए नजर आये और भगवान सीव का आशिरवाद भी प्राप्त किया सीरिया की तेल रिफाइनरी पर भयंकर मिसाइल हमला हुआ है तेल रिफाइनरी हमले में 180 टैंकर जल गए है जब कि चार लोगों की मौत हो गई है 24 लोग घायर है बरबादी की ये तस्वीरें सीरिया की हैं तेल रिफाइनरी पर एक के बाद एक तीन मिसाइल हमले हुए है और हमले की जिम्मेदारी अभी तक पिसी ने नहीं लिए महिलाओं का कहना है कि इन्हें इनका हत मिले ताकि पूर्शों के बराबर इन्हें सम्मान मिल सकते तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहें प्रहाट आई